हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, अब बेटा स्टार्ट कर रहे हैं आज एक और लेक्चर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का। टॉपिक है हमारे पास Monera. हमने Monera में ऑलरेडी बेटा जो स्ट्रक्चर वाला पार्ट है उसको कंप्लीट किया है। आज का लेक्चर हमारे पास रहेगा जिसमें हम लोग न्यूट्रिशन, रिप्रोडक्शन और Monera की टाइप कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले बेटा वो जो पिलाई फिम्ब्राई वाले टॉपिक में जो थोड़ी सी आपको कंफ्यूजन हुई मैं क्लियर करता हूँ। पिलाई जो होते हैं वो लॉन्गर होते हैं, ट्यूबुलर शेप के होते हैं, ठीक है। फिम्ब्रियाई जो होते हैं वो स्मॉलर होते हैं, ब्रिशल शेप के होते हैं। तो इसको मैं क्लियर कर रहा हूँ, तो कोई कंफ्यूजन नहीं रखेंगे। जो लास्ट लेक्चर में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ। उसके बाद बेटा आगे आज जो न्यूट्रिशन का टॉपिक है उसमें एक स्पेशल डिटेल आपको बताएंगे न्यूट्रिशन की, जिससे आप न्यूट्रिशन बेस्ड सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। रिसेंट ट्रेंड ये रहा है मतलब नीट का कि उनको एक दो टाइप के क्वेश्चन जो बच्चों को परेशान करते हैं, एक है न्यूट्रिशन और एक है मोटाइल और नॉन मोटाइल। न्यूट्रिशन वाला टॉपिक आज आपको बिल्कुल क्लियर किया जाएगा ताकि आप कोई भी न्यूट्रिशन का क्वेश्चन गलत ना करें। तो स्टार्ट करते हैं एक लाइन के साथ। पेज नंबर 19 एनसीईआरटी टॉप में एक लाइन लिखी है, Monera is simple in structure, complex in metabolic diversity. ये लाइन कैसे जस्टिफाई होती है, कैसे सही है, इस लाइन को देखते हैं और पढ़ते हैं हम लोग न्यूट्रिशन इन Monera. तो स्टार्ट करते हैं बेटा इस टॉपिक को। सबसे पहले मैं एक बात आपको सिंपल लैंग्वेज में बताता हूँ। जब न्यूट्रिशन की हम बात करते हैं तो कैसे कोई अपना वो कंपाउंड बनाता है जिसको वो ऑक्सीडेशन करके आ, मतलब बेसिकली एनर्जी बना सके, किस तरीके से उस कंपाउंड को ऑब्टेन करता है। तो हम सिंपल अगर बात करें न्यूट्रिशन का, तो जो आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा था, it is mode of obtaining food हम लोग कह सकते हैं, पर मजा नहीं आता इस, इस डेफिनेशन में। अगर मैं न्यूट्रिशन की रियल बात करूं आपको, तो न्यूट्रिशन का मीनिंग होता है कि आप एक वो कंपाउंड जिसकी ऑक्सीडेशन करके एनर्जी बना सकते हैं, जैसे कि ग्लूकोज, उसको कैसे ऑब्टेन करते हैं उसे हम न्यूट्रिशन कहते हैं। तो हम जरा इस चीज को समझते हैं सिंपल लैंग्वेज में। तो उससे पहले हम एक वो लाइन लिखेंगे कि Monera में एक्चुअल में क्या है, काफी सारा टाइप का न्यूट्रिशन मिलता है। तो Monera का स्ट्रक्चर क्या है, सिंपल है। तो Monera is simple in structure, simple in structure, complex in metabolic diversity. Complex है वो किसमें, मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी में। मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी में वो कॉम्प्लेक्स है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, मतलब एक तरीके से लाइन है जो एनसीईआरटी की, जिसको हम डिस्कस करेंगे। पर सिंपल समझते हैं, न्यूट्रिशन मतलब मोड ऑफ ऑब्टेनिंग फूड। हम लोग इस चीज पर आज डिस्कस करेंगे कि वो ग्लूकोज का सोर्स आया कहाँ से, ठीक है। तो हमारे पास न्यूट्रिशन को हम नॉर्मली जैसे दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ऑटोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक, उसी में डिवाइड कर रहे हैं। और आज ऑटोट्रॉफिक को एक अलग तरीके से पढ़ेंगे।
Autotrophic and second is heterotrophic. ये दो टाइप का न्यूट्रिशन है, ठीक। अब ऑटोट्रॉफिक में हम क्या पढ़ेंगे ये बड़ा स्पेशल है। देखो ऑटोट्रॉफिक में आज हम बेटा जो जानेंगे वो जाने वाले हैं इसमें ऑक्सीजेनिक क्या होता है, एनऑक्सीजेनिक क्या होता है और कीमो ऑटोट्रॉफ क्या होते हैं। ये तीन टाइप का स्पेशल न्यूट्रिशन Monera में ऑटोट्रॉफिक में मिलता है। कीमो ऑटोट्रॉफ ये क्या होता है। और हेट्रोट्रॉफिक में भी तीन टाइप मिलती है। एक मिलता है हमारे पास पैरासिटिक, सेकंड मिलता है मुझे सैप्रोफिटिक एंड थर्ड मिलता है मुझे सिम्बायोटिक। तो आज न्यूट्रिशन को लेके सारे डाउट्स क्लियर करेंगे कि कहाँ क्या गड़बड़ रह जाती है। पर सबसे पहले आप क्या करें, ऑटोट्रॉफिक की डिटेल जानें और वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कैसे पढ़ते हैं इसे, ध्यान से देखिएगा बेटा। ऑटोट्रॉफिक जो टॉपिक है उसमें आप कैसे पढ़ते हैं इसको समझिए। देखिए जब मैं ऑटोट्रॉफिक की बात करता हूं तो मैं ये कहता हूं बेटा, ऑटोट्रॉफिक का जो मतलब है, रियल मीनिंग है, वो है कि आप CO2 से आप क्या बनाएं, ग्लूकोज बनाएं। Now this glucose is oxidizable compound जिससे एनर्जी बन सकती है। आप CO2 से क्या बनाएं, ग्लूकोज बनाएं, इसे हम ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहते हैं। मतलब आप किसी तरीके से किसी इनऑर्गेनिक कंपाउंड को, नाउ किसी का मतलब यहां CO2 है, इसको कन्वर्ट कर दें किसमें, ऑर्गेनिक में, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। इतनी चीज आपको क्लियर रखनी है। दूसरी बात बेटा, इस तरह के न्यूट्रिशन के लिए मुझे दो चीजों की रिक्वायरमेंट है। मुझे एक चाहिए एनर्जी, एक मुझे क्या चाहिए, एनर्जी रिक्वायर है, क्योंकि ये रिडक्शन है। ये प्रोसेस क्या है, रिडक्शन। जिसको ना समझ में आए ग्लूकोज का स्ट्रक्चर देखो, अभी समझ में आ जाएगा क्यों रिडक्शन है। क्योंकि आप देखिए यहां पर कार्बन ऑक्सीजन है, यहां पर हाइड्रोजन ऐड हुई है, तो ये रिडक्शन है, ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है। तो इस प्रोसेस में आपको क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। दूसरा, इस प्रोसेस में आपको हाइड्रोजन चाहिए। आपको क्या चाहिए, हाइड्रोजन चाहिए। तो ये दो रिक्वायरमेंट है। इन दोनों को बेस बनाकर हम ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की क्लासिफिकेशन करते हैं Monera में। मतलब एनर्जी और हाइड्रोजन के सोर्स को बेस बनाकर हम Monera की क्लासिफिकेशन करते हैं किसमें, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में। सबसे पहले हम ये कहते हैं कि Monera जो है हमारे पास पहले दो टाइप के हैं। एक वो जिनकी source of energy, source of energy chemical reaction है। सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, केमिकल रिएक्शन है। ऐसे Monera को हम कहते हैं कीमो ऑटोट्रॉफ। कीमो ऑटोट्रॉफ, इसकी डिटेल अभी पढ़ेंगे, ठीक। सेकंड सोर्स वो है जिसमें source of energy, second example वो है सोर्स ऑफ एनर्जी जिसमें सनलाइट है, जिसमें सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, सनलाइट है। इनको हम कहते हैं फोटो ऑटोट्रॉफ। क्या वर्ड यूज करते हैं, फोटो ऑटोट्रॉफ। इनके लिए वर्ड यूज कर दिया फोटो ऑटोट्रॉफ। तो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन हमारे पास कितने टाइप का हो गया, आप देख रहे हो, एक कीमो ऑटोट्रॉफ है और एक हमारे पास फोटो ऑटोट्रॉफ है। ये डिपेंड कर रहा है किस पे, एनर्जी पे। क्लियर? तो एनर्जी अगर केमिकल रिएक्शन से आए that is chemo, और सनलाइट से आए that is photo. Clear? अब हम क्या करेंगे बेटा, अब हम क्या करेंगे, इसको आगे समझेंगे कि कीमो ऑटोट्रॉफ क्या है ना। सबसे पहले हमने क्या किया, देखो हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक लिखा है हमने कीमो ऑटोट्रॉफ, तो इसके बारे में पढ़ रहे हैं पहले, और फिर हमने क्या लिखा है बेटा, फोटो ऑटोट्रॉफ। फोटो ऑटोट्रॉफ है ना, फोटो ऑटोट्रॉफ। तो सबसे पहले कीमो ऑटोट्रॉफ के बारे में जानेंगे और वो है क्या एग्जैक्टली उसको समझेंगे। ध्यान से देखिए आप लोग क्या है। सबसे पहला हम पढ़ रहे हैं बेटा कीमो ऑटोट्रॉफ। अब ये कहां गिवन है सुन लो ध्यान से और आपको रिलेट करना है। कीमो ऑटोट्रॉफ का एक और नाम कीमोसिंथेटिक है। ये कहां दे रखा है बेटा, मिनरल न्यूट्रिशन के पेज 200 पर दे रखा है और आपके पास पेज 19 पर भी ये डिटेल है कीमो ऑटोट्रॉफ और बेसिकली कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया की। देखो क्या कहते हैं, ध्यान से सुनना, ये काम कैसे करते हैं, ध्यान से सुनना। सबसे पहले हमने यही पढ़ा था, हमने यही पढ़ा था कि ऑटोट्रॉफ का मीनिंग ये होता है कि सेल के अंदर ग्लूकोज बने। तो ग्लूकोज बने कैसे, इस चीज को समझो। होगा क्या, आउटसाइड सेल ऑक्सीडेशन हो रही होगी। आउटसाइड सेल क्या होगी, ऑक्सीडेशन। ध्यान से समझो, मतलब सेल के बाहर क्या हो रही होगी, ऑक्सीडेशन। तो हम लिख रहे हैं आउटसाइड सेल, सेल ऑक्सीडेशन हो रही है। देखो होगा क्या, मान लो ये बैक्टीरिया का सेल है, इसके बाहर ये ऑक्सीडेशन हो रही है। Now this oxidation produce energy. उस ऑक्सीडेशन ने क्या बना दी, फर्स्ट is oxidation, second उसने क्या बना दी, एनर्जी बना दी। उस एनर्जी को यूज करके एटीपी बना लिया और उस एटीपी को यूज करके CO2 से ग्लूकोज बना रहे हैं।
अब ये क्या हुआ भाई, ग्लूकोज से एटीपी बनाते हैं, एटीपी से ग्लूकोज बना रहे हैं, नहीं, आप सिंपल समझे, आउटसाइड सेल ऑक्सीडेशन चल रही है इनऑर्गेनिक कंपाउंड की, ठीक है, उसकी ऑक्सीडेशन से जो एनर्जी बनी उससे क्या बना लिया, एटीपी। एटीपी से CO2 use करके, मतलब बेसिकली उस CO2 से ग्लूकोज बना लिया। एक्चुअल में होता क्या है, कीमो सिंथेटिक या कीमो ऑटोट्रॉफ बनाएंगे तो ग्लूकोज ही, आप देखो बनाएंगे तो ग्लूकोज ही, लेकिन वो एनर्जी कहां से आएगी, सेल के बाहर ऑक्सीडेशन होगी, वो ऑक्सीडेशन एनर्जी बनाएगी, उस एनर्जी से एटीपी, एटीपी से क्या बनेगा, ग्लूकोज। चेक करना पेज 19 में ऐसे ही लिखा है कुछ। तो हम यहां पर लिख रहे हैं आउटसाइड सेल ऑक्सीडेशन ऑफ क्या हो रहा है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड हो रहा है, उससे क्या बनेगी, एनर्जी प्रोड्यूस होगी, और जो एनर्जी बनी, energy produce convert into ATP, उससे हम क्या बना लेंगे, एटीपी बेटा। अब इस एटीपी को डायरेक्ट यूज कर देते तो कीमो हेटेरोट्रॉफ बोल देते, पर ग्लूकोज बनाना है हमें। ग्लूकोज इसलिए बनाना है क्योंकि ये जरूरी नहीं है कि बाहर ऑक्सीडेशन हमेशा चलती रहे, कभी नहीं भी चलेगी, पर अंदर ग्लूकोज एनर्जी बना लेंगे, इसलिए ऑटोट्रॉफ की जरूरत होती है हमें। मैं रिपीट कर रहा हूं, कीमो ऑटोट्रॉफ क्या करते हैं, सेल के बाहर ऑक्सीडेशन करवाते हैं, उस एनर्जी को लेकर एटीपी बना के खुद का ग्लूकोज बनाते हैं। तो इसको क्या होगा, ATP utilise to make food, food का मतलब ग्लूकोज। ये कर रहे हैं कीमो ऑटोट्रॉफ में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको दिमाग में ये बैठनी चाहिए कि कीमो ऑटोट्रॉफ इनऑर्गेनिक कंपाउंड का ऑक्सीडेशन करते हैं। Why we are not using organic word, क्योंकि ग्लूकोज ऑर्गेनिक है, उसका ऑक्सीडेशन हमारे अंदर होता है, वो एक अलग चीज है, वो रेस्पिरेशन है। यहां पर हम लोग कह रहे हैं कि इनऑर्गेनिक कंपाउंड का हम क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन करते हैं। ये चीज समझ आ गई मेरे को लग रहा है। तो न्यूट्रिशन हमने लिखा कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो है वो बता दिया हमने। फिर हमने डिस्कस किया ऑटोट्रॉफिक क्या होता है, उसमें दो टाइप, कीमो हेट्रो। कीमो के लिए हमने बताया कि ऑक्सीडेशन दिखनी चाहिए आपको, क्लियर, क्या दिखनी चाहिए, ऑक्सीडेशन। अब कीमो का एग्जाम्पल देखना बहुत जरूरी है। देखो कीमो ऑटोट्रॉफ हमने बता तो दिया, लेकिन कीमो ऑटोट्रॉफ का एग्जाम्पल क्या है जरा देखो बेटा। कीमो ऑटोट्रॉफ का हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है कोई, इसको जानते हैं। देखो हमारे पास हमारी एनसीईआरटी दो एग्जाम्पल देती है, पर वो देती है पेज नंबर 200 पे। देखो क्या देती है वो, वो कहती है कि मेरे पास अगर, मेरे पास अगर अमोनिया जो है एन एच फोर प्लस, उससे मैं एन ओ टू माइनस बनाऊंगा, जो नाइट्रोजन साइकिल में हो रहा है। कहां हो रहा है, नाइट्रोजन साइकिल में। उस नाइट्रोजन साइकिल में जो ये बन रहा है, देख रहे हैं ऑक्सीडेशन हो रही है, देख रहे हो आप, ऑक्सीजन आ रही है, तो ये नाइट्रोजन साइकिल में हो रहा है, ठीक है। तो यहां पर मेरे पास जो भी होगा, आप देखो यहां पर नाइट्रोजन, देखो नाइट्रोजन साइकिल में अमोनिया से क्या बना, एन ओ टू माइनस बना, जिसे आप नाइट्राइट कहते हो।
नाइट्राइट एक तरीके से ये ऑक्सीडेशन हुई है, ठीक है। यहां जो भी बैक्टीरिया आएंगे कौन से आते हैं, ये दोनों, नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस, ये जो दो बैक्टीरिया हैं इनको कहेंगे कीमोऑटोट्रॉफ। दूसरा एग्जाम्पल, सेकंड एग्जाम्पल बेटा, सेकंड एग्जाम्पल आगे चलते हैं, फिर ऑक्सीडेशन देखते हैं। नाइट्राइट की, ये नाइट्रोजन साइकिल में है बेटा, नाइट्राइट की जब हम ऑक्सीडेशन करेंगे तो ये आएगा नाइट्रेट, तो नाइट्रेट जो बना ये भी ऑक्सीडेशन है, तो यहां पर आपको आएगा नाइट्रोबैक्टर, बैक्टीरिया का जो नाम आएगा बेटा वो आएगा नाइट्रोबैक्टर, और एक नाम आएगा नाइट्रोसिस्टिस। तो ये आपको समझ आना चाहिए कि ये कीमो ऑटोट्रॉफ है, है ना, ये ऑक्सीडेशन हो रही है। देखो यहां से ये ऑक्सीडेशन और यहां से ये, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो भी आपकी बायोजियोकेमिकल साइकिल्स हैं उनमें अगर कोई बैक्टीरिया ऑक्सीडेशन का स्टेप कैरी आउट कर रहा है, they are example of chemoautotroph. तो अपने दिमाग में ये बिठाना है कि जो भी ऑक्सीडेशन वाले स्टेप हैं अगर उसे कोई बैक्टीरिया कर रहा है, किसमें, वो जो हम पढ़ते थे ना आपकी कार्बन साइकिल, नाइट्रोजन साइकिल, उन साइकिल्स में, तो वो कौन कर रहा होगा, कीमो ऑटोट्रॉफ कर रहा होगा। अब जरा ऐसा एग्जांपल एनसीईआरटी ने बोला, इसीलिए बोला एनसीईआरटी ने कि they help in, they help in recycling. Recycling का मतलब होता है ये उस साइकिल का पार्ट है, जैसे हम नाइट्रोजन साइकिल, सल्फर साइकिल, ये सारी साइकिल्स पढ़ते हैं, उसका पार्ट है। They help in recycling of nitrogen, phosphorus, sulphur, iron, ये लिखा है एनसीईआरटी ने, क्लियर, पेज 19 पे। तो क्या सीखा आपने, कीमो ऑटोट्रॉफ वो बैक्टीरिया है जो क्या कर रहे हैं, ऑक्सीडेशन कर रहे हैं। किसकी ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड की ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं, कीमो ऑटोट्रॉफ बैक्टीरिया बोलते हैं। यहां तक समझ आ गई, कीमो ऑटोट्रॉफ बैक्टीरिया बोलते हैं। क्लियर हो गई बात ये, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं बेटा। अब ये तो हमने कीमो ऑटोट्रॉफ सीख लिया है ना। कीमो ऑटोट्रॉफ को कैसे पहचानोगे, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। देखो मैं कहता हूं भाई एक बैक्टीरिया है जो NO3- माइनस से क्या बना रहा है, NO3- माइनस से N2 बनाता है। नाइट्रोजन साइकिल में डीनाइट्रिफिकेशन का स्टेप है ये। अब मुझे सोच के बताओ NO3- माइनस से N2 ऑक्सीडेशन है कि रिडक्शन है, मुझे आंसर करना है ये। तब मुझे बताना कि इस बैक्टीरिया का नाम, मैं नाम लिख देता हूं, मुझे बताना कि स्यूडो, स्यूडोमोनास नाम है इसका।
स्यूडोमोनास जो है वो कीमोऑटोट्रॉफ है कि नहीं, क्योंकि NO3 माइनस से ये N2 बनाता है। सोच के बताना जितना मैं हमने पढ़ा कि ये कीमोऑटोट्रॉफ है कि नहीं, क्लियर? सोच के बताना, क्योंकि कीमोऑटोट्रॉफ के लिए आप कैसे पहचानोगे, ऑक्सीडेशन होनी चाहिए। तो आपको अगर ये दिखे ऑक्सीडेशन तो है, अगर नहीं दिखे तो ये ऑक्सीडेशन, मतलब अगर नहीं दिखे तो ये कीमोऑटोट्रॉफ नहीं है। क्लियर हो गई चीज? ठीक है, अब हम आगे जाएंगे बेटा, आगे जाएंगे और अगला न्यूट्रिशन देखेंगे फोटो ऑटोट्रॉफ। तो हमने न्यूट्रिशन को दो पार्ट में पढ़ा। फर्स्ट इज कीमो, जिसमें हमने क्या करा, हमने कहा ऑक्सीडेशन हो रही है। किसकी ऑक्सीडेशन हो रही है? इनऑर्गेनिक कंपाउंड की। ऑक्सीडेशन किसकी हो रही है? इनऑर्गेनिक कंपाउंड की, उससे एनर्जी आ रही है। अब आते हैं हम लोग फोटो पे, फोटो ऑटोट्रॉफ। अब ये फोटो ऑटोट्रॉफ क्या है बेटा? फोटो ऑटोट्रॉफ वो है जिसमें सनलाइट यूज होगी, है ना। फोटो ऑटोट्रॉफ क्या यूज करेंगे? सनलाइट। तो हम जरा देख लेते हैं, देखो जरा ध्यान से बेटा, हमने लिखा फोटो ऑटोट्रॉफ। फोटो ऑटोट्रॉफ वो क्या यूज करेंगे? वो यूज कर रहे हैं सनलाइट, यूज सनलाइट, ठीक है, क्लियर। यूज करेंगे सनलाइट। ध्यान से सुने बेटा, फोटो ऑटोट्रॉफ को हम कह रहे हैं ये क्या यूज कर रहे हैं? सनलाइट यूज कर रहे हैं। अब ध्यान से सुनना जो मैं आपको एक चीज समझाने जा रहा हूं। फोटो ऑटोट्रॉफ दो टाइप के हैं, एक ऑक्सीजेनिक है और दूसरे हमारे पास एनऑक्सीजेनिक है। इनको हमें समझना है ये एग्जैक्टली है क्या। उसके लिए आपको ये सीखना पड़ेगा सबसे पहले कि फोटोसिंथेसिस जब हमने पढ़ा था उसके दो स्टेप थे। याद करो फोटोसिंथेसिस के हमने दो स्टेप पढ़े थे। एक पढ़ा था लाइट रिएक्शन। लाइट रिएक्शन में पानी ब्रेक करता है और अपना हाइड्रोजन किसी एक कंपाउंड को देता है, AH बनता है और साथ में क्या बनती है? ऑक्सीजन। इसको हमने लाइट रिएक्शन बोला था। क्या बोला था बेटा? इसको हमने लाइट रिएक्शन बोला था। दिमाग में बिठाओ, हमने ये समझना है फोटो ऑटोट्रॉफ क्या होता है। उससे पहले हम याद कर रहे हैं कि फोटोसिंथेसिस में सबसे पहला स्टेप होता है लाइट रिएक्शन। डार्क रिएक्शन में क्या होता है? CO2 को, डार्क रिएक्शन में क्या होता है बेटा, जो CO2 है इस CO2 को हाइड्रोजन देता है ये कंपाउंड AH, और मेरे पास फाइनली क्या बन जाता है? ग्लूकोज बन जाता है। This is dark reaction.
ये क्या है? डार्क रिएक्शन है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने क्या किया, फोटो ऑटोट्रॉफ का मतलब वो सनलाइट यूज कर रहा है, तो एनर्जी फिक्स कर दी, वो सनलाइट है, ठीक है। कीमो में क्या थी energy? Oxidation of inorganic compound, clear हो गया। फोटो में हमने क्या किया, फिक्स कर दिया कि भाई एनर्जी सनलाइट है, लेकिन भाई एनर्जी के अलावा मुझे और क्या चाहिए? याद करो, मैंने कहा था ना फोटोसिंथेसिस के लिए दो रिक्वायरमेंट है, पहला एनर्जी, दूसरा हाइड्रोजन। तो मैंने कहा कि फोटो ऑटोट्रॉफ सनलाइट यूज करेंगे, उसके लिए उसमें पिगमेंट होना कंपलसरी है। कीमो ऑटोट्रॉफ में पिगमेंट नहीं होंगे क्योंकि वो केमिकल एनर्जी इनऑर्गेनिक कंपाउंड का ऑक्सीडेशन कर रहे हैं। तो फोटो ऑटोट्रॉफ क्या कर रहे हैं, फोटो ऑटोट्रॉफ जो है वो सनलाइट यूज कर रहे हैं, उनमें पिगमेंट होंगे, पर वो हाइड्रोजन का सोर्स क्या यूज करेंगे? देखो हमारे पास सबसे पहले लाइट रिएक्शन होता है, फिर डार्क रिएक्शन होता है। लाइट रिएक्शन में पानी का जो मेन रोल है वो हाइड्रोजन देना है इसको, ताकि वो जाके अगले स्टेप में यूज हो सके। हमने ये देखा कि कुछ ऐसे बैक्टीरिया मिले जिसमें पानी के अलावा apart from water there are some other sources, समझो। तो उन बैक्टीरिया को हमने क्या नाम दिया, एनऑक्सीजेनिक। मतलब हमने सिंपल ये समझा यहां पर, हमने सिंपल ये समझा यहां पर बेटा कि हमने कहा कि जो फोटो ऑटोट्रॉफ हैं वो कैसे हैं, जरा देख लेते हैं। फोटो ऑटोट्रॉफ जो है उनमें लाइट चाहिए, हमने कहा ठीक, उनमें सबसे पहले तो लाइट होनी चाहिए और दूसरा उनमें पिगमेंट होना चाहिए, क्योंकि लाइट को पिगमेंट से ही पकड़ा जा सकता है। तो फोटो ऑटोट्रॉफ को समझने के लिए हमने कहा कि हमारे पास ये पानी है, ये टूट के इसको हाइड्रोजन देता है और AH बनता है, साथ में बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बनता है। दूसरा रिएक्शन है जिसे हम डार्क रिएक्शन कह रहे हैं, जिसमें CO2 को हाइड्रोजन देता है ये AH। हमारा पॉइंट यहां पर यह है बेटा कि H2O की जगह अगर मैं H2S यूज कर दूं तो भी मेरे पास AH बन जाएगा। मतलब मेरे पास दो तरह के बैक्टीरिया मिलेंगे, एक जो H2O use करेंगे, सही है, तो उनका बाई प्रोडक्ट क्या बनेगा, ऑक्सीजन बनेगा। अगर मैं इसकी जगह, ध्यान से सुनो, मैं इसकी जगह अगर क्या यूज कर दूं, H2S यूज कर दूं, तो मेरे पास बाई प्रोडक्ट सल्फर या सल्फेट बन जाएगा। मैं यहां क्या यूज कर दूं, H2S, तो कंपाउंड तो वही आएगा जो डार्क रिएक्शन में यूज होगा, पर बाई प्रोडक्ट में यहां सल्फर बन जाएगा। इसका मतलब यह हुआ कि लाइट रिएक्शन जो होता है उसमें चेंज किया जा सकता है डिपेंडिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म कि किसको आपने तोड़ना है। मतलब यहां पर आप क्या यूज कर सकते हो, यहां आप यूज कर सकते हो H2S।
समझो H2S, तो मैंने क्या सिखाया आपको? मैंने सिखाया कि लाइट रिएक्शन में अगर पानी अपनी हाइड्रोजन दे रहा है तो बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बन रहा है, ठीक है। ऐसे बैक्टीरिया को आप क्या बोलोगे? ऑक्सीजेनिक। तो फोटो ऑटोट्रॉफ में सबसे पहले आ गया ऑक्सीजेनिक। ऑक्सीजेनिक क्या होते हैं? सोर्स ऑफ हाइड्रोजन क्या है? सोर्स ऑफ हाइड्रोजन है पानी। Source of hydrogen is water. तो बाई प्रोडक्ट क्या बना? बाई प्रोडक्ट बना ऑक्सीजन, इसलिए कह रहे हैं ऑक्सीजेनिक, इसलिए ऑक्सीजेनिक कह रहे हैं, जेनिक मतलब बनाने वाला। तो बाई प्रोडक्ट हमारे पास क्या बना बेटा? ऑक्सीजन बना, तो हमने कहा ऑक्सीजेनिक बोल दिया, ठीक है, क्लियर। अब सुनो ध्यान से, ये ऑक्सीजेनिक हो गया क्योंकि इसमें सोर्स ऑफ हाइड्रोजन पानी यूज कर रहे हैं। दूसरा हमारे पास एक अलग बैक्टीरिया है जिन्हें मैं क्या बोलूंगा? एनऑक्सीजेनिक। एनऑक्सीजेनिक का मतलब है कि source of hydrogen other than H2O, other than H2O, ठीक है। सोर्स ऑफ हाइड्रोजन जो है हमारे पास अदर देन H2O, ये यूज कर रहा हूं, हो सकता है तो उसमें बाई प्रोडक्ट सल्फर बनाना, तो by product is not oxygen, इसलिए कह रहे हैं एनऑक्सीजेनिक। तो बाई प्रोडक्ट क्या हो गया? बाई प्रोडक्ट इज नॉट क्या? सल्फर, वो सल्फर नहीं है, दैट इज एनऑक्सीजेनिक। तो हमने क्या सीखा? हमने सीखा कि सबसे पहले ऑटोट्रॉफ में दो टाइप, लाइट वाले, केमिकल रिएक्शन वाले। लाइट वाले में दो टाइप, पानी तोड़ रहा है कि पानी नहीं तोड़ रहा है, क्लियर। और ये मुझे सिर्फ बैक्टीरिया में मिलता है, पानी ना तोड़ने वाले। तो जरा एक, एक सीक्वेंस आप पकड़िए, जरा इसको समझिए। अब फिर से देखिए क्या बना दिया हमने यहाँ पे, हमने बना दिया ये चीज, हमने लिखा फोटो ऑटोट्रॉफ में दो टाइप, फोटो ऑटोट्रॉफ क्या कंपलसरी है इनमें, ये यूज करेंगे क्या? सनलाइट। दूसरा इनमें क्या होने चाहिए, हमने कहा पिगमेंट्स होने चाहिए। आगे आओ, फोटो ऑटोट्रॉफ को हमने डिवाइड किया सबसे पहले किसमें, सबसे पहले हमने बोला ऑक्सीजेनिक। बेटा ऑक्सीजेनिक जो है हमारे पास कौन है, जिसमें क्या होगा, हम पानी यूज करेंगे H2O as source of hydrogen.
तो बाई प्रोडक्ट क्या बना? ऑक्सीजन। हमने लिखा बाई प्रोडक्ट इज ऑक्सीजन। बहुत सारों को समझ आ गई होगी बात। अब देखो होता यह है बेटा, बैक्टीरिया में एक स्पेशल ग्रुप है जो इसका एग्जाम्पल है ऑक्सीजनिक का। उसका एग्जाम्पल हमारे पास जो स्पेशल ग्रुप है उसका नाम है साइनोबैक्टीरिया। पूरा ग्रुप इसका एग्जाम्पल है। इसका एग्जाम्पल है बेटा साइनोबैक्टीरिया। तो साइनोबैक्टीरिया एक ऑक्सीजेनिक ग्रुप है, मतलब वो क्या करते हैं, पानी, नॉर्मल प्लांट जैसी फोटोसिंथेसिस करते हैं, क्योंकि पूरा का पूरा प्लांट किंगडम ऑक्सीजेनिक है। सुन लो ध्यान से, देखो प्रोटिस्टा के पहले तीन ग्रुप, ठीक है, और पूरा प्लांट किंगडम और साइनोबैक्टीरिया ऑक्सीजेनिक है। तो ऑक्सीजेनिक में क्या यूज होगा? पानी यूज होगा। और बाई प्रोडक्ट में क्या बनेगी हमारे पास? सोर्स ऑफ हाइड्रोजन यूज होगा, H two O, by product ये बनेगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात ये है बेटा, ऑक्सीजेनिक में इंपॉर्टेंट चीज ये होती है, जिन्होंने फोटोसिंथेसिस पढ़ा है ध्यान से सुनना, उनमें क्लोरोफिल ए जो कि रिएक्शन सेंटर है एंड पी एस टू जो पानी तोड़ता है, ये कंपलसरी होना चाहिए। अगर आपको मेरी बात ना समझ में आए, क्लोरोफिल ए वाली चेक एनसीईआरटी पेज नंबर 19, वहां साइनोबैक्टीरिया के साथ लिखा है क्लोरोफिल ए। जिसको भी ऑक्सीजन बनानी है उसमें क्लोरोफिल ए होना कंपलसरी है। ये चीज समझ आ रहा है? तो क्लोरोफिल ए होगा और पी एस टू होगा क्योंकि वही पानी तोड़ता है। ऑक्सीजनिक कौन है? जो सनलाइट यूज करके पानी तोड़ेंगे वो सब ऑक्सीजनिक है। अब देखो जरा ऑक्सीजनिक के अदर ग्रुप। अच्छा देखो साइनोबैक्टीरिया में तो हमने दो एग्जांपल जरूर याद करने हैं, नॉस्टॉक और एनाबीना। इसके अलावा बेटा ये भी साइनोबैक्टीरिया है, स्पिरुलिना। और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी से एक एग्जांपल उठाया है माइक्रोब्स वाले चैप्टर से, ऑसिलाटोरिया, है ना, ऑसिलाटोरिया जो आपको आना चाहिए। क्लियर? ये चार एग्जांपल आप जरूर याद करें साइनोबैक्टीरिया के। अब मेरी बात सुने ध्यान से। अगला चीज आपको ध्यान में ये रखना है बेटा कि ऑक्सीजन बनाने वाले पूरे सारे किंगडम्स में कौन-कौन है। तो सबसे पहले फ्रॉम Monera, और कोई एग्जांपल नहीं है बेटा, फ्रॉम Monera. देखो यही लाइनें होती हैं जो टीचर क्लियर ड्रॉ कर सकता है। आपने क्या याद रखना है, एग्जैक्ट क्या चीज होती है, क्योंकि होता क्या है कि हमें ये रह-, पता रहता है यार ये होता है, दिमाग में ये कंफ्यूजन चलती रहती है यार ये क्यों नहीं होता ये, तो मैं क्या बता रहा हूँ सुनो, मैं ये बोल रहा हूँ आपको, सारे बैक्टीरिया में आपको जब भी क्वेश्चन आए कि कौन सा बैक्टीरिया ऑक्सीजन बना सकता है, ठीक है, तो आपने क्या खोजना है एग्जाम्पल में, साइनोबैक्टीरिया खोजना है। तो Monera में से मेरे पास सिर्फ साइनोबैक्टीरिया है जो ऑक्सीजन बनाएंगे, और भी कोई है? मैं कहूंगा हाँ, प्लांट उसमें आ जाते हैं प्रोटिस्टा में। प्रोटिस्टा से मेरे पास पहले तीन ग्रुप, फर्स्ट तीन ग्रुप, अभी जब पढ़ेंगे उसको, डाइएटम वाला क्राइसोफाइट जो था, डाइनोफ्लैजिलेट डाइनोफ्लैजिलेट और यूग्लिनॉइड्स, इन तीनों में मेरे पास ऑक्सीजन बन सकती है, इन तीनों में क्लोरोफिल ए होगा और मेरे पास पूरा का पूरा प्लांट किंगडम, ये सब मेरे पास क्या है, ऑक्सीजनिक है। कोई भी एग्जांपल उठा लो, अगर आपको क्वेश्चन आता है which of the following is oxygenic, तो क्या खोजोगे? या तो प्रोटिस्टा इन तीनों के एग्जांपल खोज लो, या आप इसके खोज लो, या प्लांट किंगडम के। ठीक है, क्लियर, यहां तक समझ आ गई? जैसे मान लो मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूं, क्वेश्चन दे देता हूं ऐसे, विच ऑफ द, ध्यान से सुनो बेटा, ध्यान सुनो, आपको एक क्वेश्चन दे देते हैं, which of the following is oxygenic, ऐसा एक क्वेश्चन आ जाए कि ऑक्सीजेनिक कौन सा है, तो आपसे कहा गया ठीक है ए, ए हमने लिखा ऑक्सीजेनिक में, मान लो मैंने एक लिख दिया पाइनस, दूसरा बी मार्केंशिया, सी मैंने लिख दिया, सी मैंने लिख दिया नॉस्टॉक, और डी मैंने लिख दिया ऑल। अब देखो ध्यान से, पाइनस जिम्नोस्पर्म है मतलब प्लांट किंगडम है, मार्केंशिया ब्रायोफाइट है प्लांट किंगडम है, नॉस्टॉक साइनोबैक्टीरिया इसलिए आएगा ऑक्सीजनिक। क्लियर है, इसलिए ऑल आंसर आ रहा है। मैं यहां पर अगर इसकी जगह मार्केंशिया की जगह अगर मैं यूग्लिनॉइड कर दूं, यूग्लिना कर दूं, तो यूग्लिना किसमें है, ये रहा यूग्लिना, ये इसमें आएगा, ये रहा, तो आई तो भी ऑल आएगा। समझ आ गई बात बेटा, कैसे कर रहे हैं इसे? तो ये ऑक्सीजनिक को समझने का कॉन्सेप्ट है, पर याद रखना ऑक्सीजनिक में क्लोरोफिल ए जरूर होता है, ठीक है, ये चीज आनी चाहिए। आगे चलो, देखो दूसरा हमने क्या करा बेटा, एनऑक्सीजनिक। तो एनऑक्सीजनिक को देख लेते हैं क्या है, और अब, अब उस सिचुएशन में है जो एक फाइनल आपको बात बता सकते हैं ऑटोट्रॉफ को लेके। तो हमने क्या करा, ऑटोट्रॉफिक पढ़ा, ऑटोट्रॉफिक पढ़ा। ऑटोट्रॉफिक में एनर्जी को लेके दो ग्रुप बनाए, ठीक है। एक ग्रुप बनाया हमने, ध्यान से सुनो, एक ग्रुप हमने जो बनाया वो लिखा chemo, chemo autotroph. Chemo autotroph के लिए क्या पॉइंट याद रखने थे, क्या याद रखने थे बेटा, इसमें ऑक्सीडेशन होगी किसकी, oxidation of inorganic compound. जब हम पढ़ाते हैं तो एक बार समरी कराना जरूरी होता है कई बार कई चीजों की। ये करेगा ये कीमो ऑटोट्रॉफ, ठीक है, क्लियर। ये एनर्जी यूज कर रहा है केमिकल रिएक्शन की। एनर्जी कहां से आ रही है, केमिकल रिएक्शन से, और वो केमिकल रिएक्शन क्या है, ऑक्सीडेशन। ये चीज याद रखनी है, तो आपको इनको ऑक्सीडेशन दिखनी चाहिए। फिर हम दूसरा ग्रुप बनाते हैं बेटा, सेकंड हम बनाते हैं फोटो ऑटोट्रॉफ। फोटो का मतलब हो गया सनलाइट, ये सनलाइट यूज करेगा। तो सनलाइट होने के लिए पिगमेंट चाहिए। हमने कहा और भी पिगमेंट हो सकते हैं, लेकिन मेनली अगर मैं बात करूं इसमें, इसमें फर्स्ट टाइप आ गई ऑक्सीजेनिक। तो ऑक्सीजेनिक क्या होंगे, जो क्या यूज करेंगे, सोर्स ऑफ हाइड्रोजन को पानी यूज करेंगे। उसमें क्या होना कंपलसरी है, chlorophyll A and P S two होना क्या है कंपलसरी। साइनोबैक्टीरिया उसका एग्जाम्पल है बैक्टीरिया ग्रुप में से, मतलब एग्जाम्पल में मेनली हमारे पास हम क्या लिख रहे हैं, साइनोबैक्टीरिया Monera किंगडम से। यही है जो क्या बना सकते हैं, ऑक्सीजन बना सकते हैं। अब अगला ग्रुप कौन सा है हमारे पास, next group is basically anoxygenic. क्या है हमारे पास, नेक्स्ट ग्रुप है बेटा हमारे पास एनऑक्सीजेनिक, ये वाला है एनऑक्सीजेनिक है। क्लियर। नेक्स्ट ग्रुप हमारे पास क्या है, एनऑक्सीजेनिक है। अब जरा ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना, ये ऑक्सीजेनिक है और ये मेरे पास क्या है, एनऑक्सीजेनिक है। क्लियर, ये मेरे पास क्या है, एनऑक्सीजेनिक है। आ जाओ जरा, ये एनऑक्सीजेनिक है और वो ऑक्सीजेनिक है। एनऑक्सीजेनिक क्या यूज करेगा, क्या बताया था, use other than, other than H two O. अब इसको कंप्लीट करते हैं और फिर वापसी यहां पर आते हैं। ध्यान से देखना बेटा, एनऑक्सीजेनिक को कंप्लीट करते हैं यहां से, यहां से सीखते हैं इसको, एनऑक्सीजेनिक को यहां से सीखते हैं। देखो कैसे, हमने कहा पानी, सनलाइट तो यूज करेगा लेकिन पानी के अलावा कुछ, देखो क्या क्या यूज कर सकता है। देखो एनऑक्सीजेनिक को मैं पहले दो ग्रुप में डिवाइड करूंगा। पहले जो यूज करेंगे H two S, H two S use करेंगे तो उसमें बाई प्रोडक्ट बताओ क्या आएगा, सोचो। बाई प्रोडक्ट इज सल्फर, समझ आ रहा है, बाई प्रोडक्ट क्या बनेगा, सल्फर। इसमें हम कार्बन की कुछ चेन यूज करते हैं, इसमें बाई प्रोडक्ट क्या आता है, other than sulphur, other than sulphur आएगा पर पानी नहीं है। मतलब हम लोग क्या लिखा इसको देखो, एनऑक्सीजेनिक को पहले दो ग्रुप में डिवाइड किया कि वो क्या यूज कर रहे हैं। एक यूज कर रहा है एच टू एस, तो बाई प्रोडक्ट में सल्फर आ रहा है, इसके लिए वर्ड यूज कर सकते हैं सल्फर बैक्टीरिया। क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, सल्फर बैक्टीरिया। ठीक है, अब ये क्या यूज कर रहा है, स्ट्रेट चेन कार्बन कंपाउंड, इसे हम कह सकते हैं एलिफेटिक कार्बन कंपाउंड। वर्ड नहीं करना, पर सल्फर यूज नहीं कर रहा, इसलिए इसको हम क्या नाम दे सकते हैं, नॉन सल्फर। जिनको लग रहा हो ये नहीं दे रखा Monera में, ये फोटोसिंथेसिस में एक जगह दे रखा है जहां पर उसने थर्ड पेज पे, फोटोसिंथेसिस के थर्ड पेज पे आपको मिल जाएगा, जहां वैन नील का एक्सपेरिमेंट दे रखा है। दूसरा ये कहां दे रखा है, अ, गैस वैक्यूल जो हमने पढ़े थे सेल वाले चैप्टर में, सेल वाले चैप्टर से जब टॉपिक लास्ट लेक्चर में पढ़ रहे थे वहां दे रखा होता है। तो ऐसा नहीं होता है कि अगर, अगर कहीं है तो उसको बता रहे हैं इसलिए, ठीक है। देखो अब ये सल्फर बैक्टीरिया हो गया।
अब हमने क्या किया, हमने देखो हमने क्या बोला, एनऑक्सीजनिक का मतलब ऑक्सीजन नहीं बननी चाहिए, सल्फर बैक्टीरिया। अगर ये ग्रीन पिगमेंट यूज करे, अब ग्रीन पिगमेंट क्लोरोफिल नहीं है, उस ग्रीन पिगमेंट का नाम है हमारे पास बैक्टीरियोफिल। क्या नाम है? बैक्टीरियोफिल नाम है। और दूसरा ये पर्पल पिगमेंट यूज कर सकता है। देखो सल्फर बैक्टीरिया दो तरीके के होते हैं, एक ग्रीन पिगमेंट वाले, एक पर्पल वाले, क्लोरोफिल नहीं होता इनमें, एक पर्पल पिगमेंट यूज कर सकता है, तो उसका नाम है बैक्टीरियोवर्डिन, बैक्टीरियो सॉरी बैक्टीरियो परप्यूरिन, परप्यूरिन पर्पल, है ना। ये बैक्टीरियोफिल है या बैक्टीरियो, इसको हम बोलते हैं वर्डिन, है ना, दो नाम बोलते हैं। अब देखो मैंने क्या बताया, एनऑक्सीजनिक ऑक्सीजन नहीं बनाएगा, एच टू एस यूज करेगा तो by product sulphur, H two S use नहीं करेगा, नॉट एच टू एस, तो सल्फर के अलावा कुछ और बनेगा, तो उसे कहेंगे non sulphur. Green pigment use कर सकता है, नॉन ये पर्पल पिगमेंट यूज कर सकता है। तो इस वाले का नाम आएगा, यही चीज हमें वर्ड चाहिए, इस वाले का नाम आएगा ग्रीन, ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया। तो इसका मतलब एनऑक्सीजनिक में सबसे पहली टाइप हो गई ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया। अब इसमें पर्पल है तो मैं क्या लिखूंगा, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। देखो नाम कैसे बनाए, ये पर्पल पिगमेंट है और क्या तोड़ रहा है, एच टू एस तोड़ रहा है, तो पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। ऐसे ही इसमें अगर मैं दो नाम यूज करूं तो आप देखिए क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा ग्रीन नॉन सल्फर बैक्टीरिया और फिर पर्पल नॉन सल्फर बैक्टीरिया। ठीक है, तो हमारे पास एक हो गया, ध्यान से सुनेंगे, एक हो गया हमारे पास सल्फर बैक्टीरिया, ठीक है, ग्रीन पिगमेंट है, और ये हमारे पास पर्पल पिगमेंट है। Green sulphur bacteria, purple sulphur bacteria, ये नॉन सल्फर बैक्टीरिया है। तो green non sulphur bacteria, purple non sulphur bacteria. समझ आ गई ये बात? तो हमने क्या किया, हमने एनऑक्सीजनिक की चार टाइप पढ़ ली, लेकिन ये कभी भी पानी को नहीं तोड़ेंगे। एक सल्फर तोड़ सकता है, एक कोई और कंपाउंड तोड़ेगा। इसको कहा सल्फर बैक्टीरिया, इसको कहा नॉन सल्फर। फिर या तो ग्रीन पिगमेंट या पर्पल यूज करेगा, ऐसे ही ग्रीन और पर्पल। तो आपके पास जो हम ये क्लासिफिकेशन कंप्लीट कर लेते हैं अब यहाँ पे, ये क्या हो गया बेटा हमारे पास, ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, ऐसे ही क्या लिखेंगे, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। आप देख पा रहे हो बेटा न्यूट्रिशन का टॉपिक बहुत प्रॉपर डिटेल में पढ़ रहे हैं हम लोग। ग्रीन नॉन सल्फर और पर्पल नॉन सल्फर। तो ये चार टाइप इसमें है। तो आपने क्या सीखा? आपने सीखा टोटल बेटा हमारे पास, टोटल हमारे पास तीन टाइप का न्यूट्रिशन है। First chemoautotroph, second oxygenic, third anoxygenic. तो ऑटोट्रॉफ में मेरे पास ये चार टाइप आ गई, दिख रहा है? First chemo autotroph, anoxygenic, oxygenic, इस तरीके से। तो ऑटोट्रॉफ की मतलब सॉरी चार कह रहा हूं, ऑटोट्रॉफ की मेरे पास तीन टाइप आ गई। कौन कौन सी? कीमो, फोटो में हमारे पास ये ऑक्सीजेनिक और एनऑक्सीजेनिक। तो आपको समझ आना चाहिए हमने पढ़ा क्या, हमने पढ़ा Monera का न्यूट्रिशन ऑटोट्रॉफ में तीन type, chemo autotroph, oxygenic, anoxygenic, जो फोटो ऑटोट्रॉफ के पार्ट है। पिगमेंट दोनों में, इसमें क्लोरोफिल ए होगा, इसमें क्लोरोफिल नहीं होते, अदर पिगमेंट है, बैक्टीरियोफिल, बैक्टीरियो परप्यूरिन नाम से पिगमेंट्स है। क्लियर? तो ये इनके नाम आपके पास मेंशन है एनसीईआरटी में। अच्छा, अब हम क्या कर सकते हैं बेटा, अब हम क्या कर सकते हैं, हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की बात कर सकते हैं एक बार, ठीक है। हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की बात हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं, ध्यान से देखना इंपॉर्टेंट है। देखें, हम लोग पढ़ रहे हैं हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, हेटेरोट्रॉफिक, ठीक है, हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की बात कर रहे हैं। देखो क्या है एग्जैक्टली, क्या क्या होता है बैक्टीरिया में। हमारे पास एक सबसे ज्यादा जो न्यूट्रिशन मिलता है हेटेरोट्रॉफिक में, that is saprophytic. वो हमारे पास क्या होता है, सैप्रोफिटिक। सैप्रोफिटिक का मीनिंग है डेड और डिके पे जो फीड कर रहा है। बेसिकली क्या होता है, अगर आपसे पूछा जाए नेचर में मरी हुई चीजों को रिसाइकलिंग करने वाले दो बड़े ग्रुप, मैं कहूंगा एक तो बैक्टीरिया, दूसरा मैं कहूंगा यहां पर दूसरा, एक तो बैक्टीरिया है, दूसरा मैं यहां पर कहूंगा, ध्यान सुनेंगे बेटा, एक हमारे पास बैक्टीरिया है, दूसरे ग्रुप का नाम जो मैं बोल रहा हूं वो है फंजाई। ये दो ग्रुप हैं जो मेनली सैप्रोफाइट की तरह काम करते हैं, और भी एग्जाम्पल है पर ये दो मेन ग्रुप है। तो बैक्टीरिया ये सैप्रोफिटिक लिख दिया, ठीक है, जो किस पे फीड कर रहा है, हम कह रहे हैं जो एक तरीके से हमारे पास क्या कर रहा है, एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन है, है ना, वेस्ट के ऊपर एंजाइम रिलीज कर रहा है और बेसिकली रिसाइकलिंग कर रहा है या feed on dead on decay, feed on dead and decaying. ये सिंपल लैंग्वेज में हम इसे पढ़ते आए हैं। उसके बाद हमारे पास एक और ग्रुप है जिसे हम कह रहे हैं पैरासिटिक। अब पैरासिटिक एग्जाम्पल एनसीईआरटी ने बेटा कुछ एग्जाम्पल दे दिए, ठीक है, जैसे कि जो डिजीज कर रहा है, जैसे हमारे पास प्लेग कर रहा है, है ना, ट्यूबरकुलोसिस वाला बैक्टीरिया है, ट्यूबरकुलोसिस जो कर रहा है, ऐसी डिजीज कर रहा है, टाइफाइड कर रहा है, और प्लांट में एक डिजीज कर रहा है जिसे सिट्रस कैंकर कह रहे हैं, सिट्रस कैंकर नाम की डिजीज कर रहा है, है ना, डिजीज। तो ये पैरासिटिक बैक्टीरिया कर रही है, डिजीज के नाम है, है ना। इनके बैक्टीरिया के नाम भी पढ़ने होते हैं, पर ये आते हैं कुछ पर्टिकुलर चैप्टर में ट्वेल्थ में, वहां करते हैं, ठीक है। जैसे हमारे पास ट्यूबरकुलोसिस के लिए माइकोबैक्टीरियम हम लोग पढ़ते हैं, टीबी कॉज करता है, ये चीज समझ आ रही है। साल्मोनेला टाइफी टाइफॉइड कॉज कर रहा है, इसके लिए जेंथोमोनास सिट्राई होता है। एनसीईआरटी ने सिर्फ डिजीज के नाम लिख दिए हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है सिम्बायोटिक। थर्ड टाइप हमारे पास क्या आ जाती है, सिम्बायोटिक। ध्यान से सुने बेटा, सिम्बायोटिक। सिम्बायोटिक में जैसे नाइट्रोजन फिक्सेशन वाले, तो आपने एग्जांपल पढ़ा हुआ है राइजोबियम। तो आप अगर ध्यान से देखो, तीन हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है, तीन ऑटोट्रॉफिक है, टोटल सिक्स टाइप का न्यूट्रिशन हो गया। पांचों किंगडम में सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी खाने को लेके किसमें है, Monera में। तो Monera have highest metabolic diversity, simple in structure, ये लाइन जस्टिफाई होती है। अब यहां से क्वेश्चन क्या-क्या बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये बनता है बेटा, सबसे पहला क्वेश्चन ये बनता है जो आप ध्यान रखो कि सबसे ज्यादा बैक्टीरिया हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, नंबर वाइज बात कर रहा हूं, एज कंपेयर टू ऑटोट्रॉफिक। आप पेज नंबर 19 के लास्ट में जाओगे तो आपको मिलेगा कि हेटेरोट्रॉफिक सबसे ज्यादा होते हैं ऑटोट्रॉफिक के कंपैरिजन में, और उसमें भी सैप्रोफिटिक ज्यादा होते हैं। ज्यादा बैक्टीरिया क्या है, सैप्रोफिटिक ज्यादा है एनी अदर टाइप से, किसी भी टाइप से सबसे ज्यादा हमारे पास सैप्रोफिटिक है। जैसे मान लो आपको कोई भी एग्जांपल कहीं फिट ना हो रहा हो, आपको पता है ये उस ग्रुप में नहीं है, तो किस में आएगा, सैप्रोफिटिक में। फॉर एग्जांपल जैसे लैक्टोबैसिलस है, लैक्टोबैसिलस क्या है, जो मिल्क है, मिल्क को मान लो वो कर्ड में कन्वर्ट कर रहा है। मैं कह रहा हूं पैरासिटिक है, आप कहेंगे नहीं। सिम्बायोटिक है, नहीं। क्लियर। सिम्बायोटिक पेट में जाके हो सकता है, अभी नहीं, कर्ड में नहीं। सिम्बायोटिक है, नहीं। मैं कह रहा हूं ऑटोट्रॉफिक है, मैं कह रहा हूं नहीं, तो फिर कौन सा ग्रुप बच गया, सैप्रोफिटिक। तो जो कर्ड मेकिंग वाला बैक्टीरिया है जिसे आप लैक्टोबैसिलस कह रहे हो, वो किस ग्रुप में आता है, सैप्रोफिटिक में आता है। तो नॉर्मली हम इसी तरीके से क्वेश्चंस करते हैं कि हम पहले चेक करते हैं बाकी ग्रुप में नहीं है तो फिर हम उसको किस में रखते हैं, सैप्रोफिटिक में। तो हमारे पास Monera में टोटल सिक्स टाइप का न्यूट्रिशन हो गया, मैं रिपीट कर रहा हूं, सिक्स टाइप का हो गया। इसमें से अगर मैं प्रोटिस्टा में जाता हूं तो कीमो ऑटोट्रॉफ और एनऑक्सीजनिक प्रोटिस्टा में नहीं होता। ध्यान से समझो, अगर आपसे पूछा जाए अपार्ट फ्रॉम Monera किसमें मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी, मैं कहूंगा प्रोटिस्टा, यूनिसेलुलर यूकैरियोट है, पर उसमें कौन से नहीं मिलते, कीमो ऑटोट्रॉफ नहीं मिलता और एनऑक्सीजनिक नहीं मिलता। इसका मतलब कीमो ऑटोट्रॉफ और एनऑक्सीजनिक स्पेशल फीचर है किसका, Monera किंगडम का, वो किसी और ग्रुप में एग्जांपल्स नहीं मिलते।
क्लियर हो गई बात? यहां तक समझ आनी चाहिए आपको, किसी और ग्रुप में एग्जाम्पल नहीं मिलते। क्लियर? जो मैं ये बोल रहा हूं ये भी लिखना चाहिए आपको प्रॉपरली, है ना। मैंने ये बोला है बेटा कि Monera में सिक्स टाइप का न्यूट्रिशन हो गया। फर्स्ट हमने कहा कीमोऑटोट्रॉफ, सेकंड फोटो में ऑक्सीजेनिक और एनऑक्सीजेनिक तीन हो गए, तीन ये लिखे हुए हैं। इसमें से एनऑक्सीजेनिक और कीमोऑटोट्रॉफ सिर्फ Monera में मिलता है। क्लियर? ठीक है। अब देखो, अब हम क्या देख सकते हैं बेटा, एक क्वेश्चन देख लेते हैं ऐसा, है ना, एक क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाए कि क्या है। देखो कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे सबसे पहले Nostoc first, Anabaena second, third है ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया साथ में है, fourth purple sulphur bacteria, fifth Nitrosomonas, sixth Nitrococcus, seventh Lactobacillus, eighth Streptomyces, ठीक है, Mycobacterium ninth, tenth Pneumococcus, eleventh Rhizobium, twelfth हमारे पास क्या हो गया, नाइट्रोबैक्टर। ये नाम हो गया अभी सिर्फ। अब इसमें से पूछा है कितने ऑक्सीजन बनाते हैं। जब भी ये क्वेश्चन है ऑक्सीजनिक, क्या खोजोगे? साइनोबैक्टीरिया खोजोगे। तो साइनोबैक्टीरिया का एग्जांपल नॉस्टॉक, एनाबीना क्या दे रखा है, दोनों दे रखे हैं। तो मेरे पास दो हो गए, one number plus two number, दोनों आ गए मेरे पास, नॉस्टॉक एनाबीना, ये दोनों आ गए बेटा, नॉस्टॉक और एनाबीना। ये आपके लिए है एक्चुअल में। कीमोऑटोट्रॉफ, कीमोऑटोट्रॉफ में क्या देखनी होती है? ऑक्सीडेशन। कौन से एग्जांपल थे नाइट्रोजन साइकिल से? नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोकोकस, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोसिस्टिस, ये चार। इसमें से कोई है हमारे पास? दो हैं, नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस है, और नहीं है कोई। हाँ ठीक है, नाइट्रोबैक्टर भी है। तो हमारे पास कौन कौन सा आ गया? नाइट्रोसोमोनास फाइव नंबर, सिक्स नंबर और नाइट्रोबैक्टर ट्वेल्व। ठीक है, मैं एग्जांपल वर्बली भी बता रहा हूं आपको, तो गड़बड़ नहीं करना। एक ये आ जाएगा, एक ये आ जाएगा और एक मेरे पास ये आ जाएगा। ठीक है, एनऑक्सीजेनिक मतलब जो पानी को तोड़ के ऑक्सीजन ना बनाए, उसमें ग्रीन सल्फर, पर्पल सल्फर तीन और चार नंबर। ठीक, क्लियर। अगर आपसे ऑटोट्रॉफिक पूछा जाए तो क्या ये सारे ऐड नहीं हो जाएंगे? मतलब कौन सारे? वन नंबर, टू, फिर फाइव, सिक्स, ट्वेल्व कीमोऑटोट्रॉफ और एनऑक्सीजेनिक थ्री प्लस फोर, ये सारे ऑटोट्रॉफिक में ही तो हैं। बाकी के बचे हुए सब किस में आ जाएंगे? हेट्रोट्रॉफिक। क्लियर। पैरासिटिक मैं बता देता हूं आपको, देखो पैरासिटिक कौन कौन सा है इसमें से। मेरे पास माइकोबैक्टीरियम पैरासिटिक है, मैंने लिख दिया माइकोबैक्टीरियम पैरासिटिक है, उसके बाद न्यूमोनोकोकस पैरासिटिक है, ठीक है। न्यूमोनोकोकस क्या है मेरे पास? पैरासिटिक है, ये लिख दिया। सिम्बायोटिक कौन है मेरे पास? राइजोबियम, ये मैंने लिख दिया ये चीज। तो सिम्बायोटिक मैंने क्या लिख दिया? राइजोबियम। अब आपको मुझे बताना है कि सैप्रोफिटिक कौन कौन से हैं। मैंने बोला था कि अगर कोई चीज पैरासिटिक, सिम्बायोटिक और किसी ग्रुप में नहीं आती तो फाइनली किस में आती है वो? किस में आती है? सैप्रोफिटिक में। क्वेश्चन करने का ये तरीका है न्यूट्रिशन का। दिमाग में आपको कुछ पैरासिटिक के एग्जाम्पल याद रहने चाहिए, जैसे निमोनोकोकस निमोनिया करता है, माइकोबैक्टीरियम क्या करता है? ट्यूबरक्लोसिस करता है। इस तरह के क्वेश्चंस आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। सॉल्व करना प्रॉपरली, कैसे किया मैंने, क्या लॉजिक बताए हैं, वो यूज करना। जब भी ऑक्सीजनिक आए तो एग्जाम्पल कहां से खोजो? साइनोबैक्टीरिया से। एनऑक्सीजनिक में यही नाम लिखे रहेंगे, ग्रीन सल्फर, पर्पल सल्फर, ये सारा। इनके एग्जाम्पल भी होते थे ग्रीन सल्फर वगैरह के, क्लोरोबियम वगैरह नहीं करने अब वो, उसकी जरूरत नहीं पड़ती, नीट में बन जाता है क्वेश्चन बिना उसके भी। क्लियर? अब हम आगे जा रहे हैं न्यूट्रिशन के टॉपिक को फिनिश करके हमें समझना है अब कौन सा टॉपिक, रिप्रोडक्शन। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्लियर, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हमें समझना है यहाँ पर, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, रिप्रोडक्शन इन Monera. ध्यान से देखना बेटा क्या पढ़ रहे हैं। देखो रिप्रोडक्शन दो टाइप की होती है, एसेक्सुअल, सेक्सुअल। ठीक है, हमेशा याद रखो बेटा, Monera को हम लोअर ऑर्गेनिज्म कंसीडर करते हैं, इसका मतलब उसका सिंपल स्ट्रक्चर है। इस तरह के ऑर्गेनिज्म में main mode of reproduction asexual होती है। तो हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि मेन मोड ऑफ रिप्रोडक्शन क्या होती है, एसेक्सुअल। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के हमारे पास दो मेथड हैं, एक है फिजन, जिसे हम बैक्टीरिया के लिए बाइनरी फिजन रखते हैं क्योंकि बैक्टीरिया और कैसे भी डिवाइड नहीं करता। दूसरा हमारे पास स्पोर फॉर्मेशन। ये दो मेथड हैं हमारे पास Monera में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के। सेक्सुअल हम अलग से डिस्कस करेंगे, फिजन और ये वाला। इसमें फर्क ये होता है बेटा कि ये फेवरेबल कंडीशन में होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि Monera में सबसे ज्यादा टाइप ऑफ, अ, रिप्रोडक्शन कौन सी होगी, आप कहेंगे फिजन। स्पोर फॉर्मेशन जो है, स्पोर फॉर्मेशन जिसे आप क्या बोलोगे, एक तरीके का एंडोस्पोर होता है, इसको हम डिस्कस करेंगे। पर ये कब बनता है, अनफेवरेबल कंडीशन में। अब ये अनफेवरेबल क्या होता है इसको डिस्कस करेंगे। अनफेवरेबल कंडीशन में हमारे पास क्या बनेंगे, स्पोर बनेंगे। अब आ जाओ सेक्सुअल पे, सेक्सुअल को भी अलग से बात कर रहे हैं, ठीक है। अब सबसे पहले डिस्कस करते हैं एसेक्सुअल। देखो बैक्टीरिया में, अ, सिंपल जो स्ट्रक्चर हम लोग बनाते हैं बैक्टीरिया का, ये हमने बैक्टीरिया की सेल वॉल बना दी। उसके बाद हम क्या करते हैं बेटा, इस तरीके से एक स्ट्रक्चर होता है मीजोसोम, है ना, और इस मीजोसोम से मेरे पास ये न्यूक्लियोइड अटैच होता है। तो this is plasma membrane, cell membrane जिसे कह रहे हो आप, This is cell wall. ये वो स्ट्रक्चर है जिसे आप मीजोसोम कह रहे हो। मीजोसोम याद करो हेल्प करता था रिप्रोडक्शन में, और ये न्यूक्लियोइड है। ठीक है बेटा, बिना सेल के उस टॉपिक को पढ़ाए हुए कि क्या-क्या होता है, मैं ये समझाऊंगा कैसे आपको, दिक्कत तो ये है ना। अब देखो क्या होगा, ये देखो मीजोसोम ऐसे अटैच है, सबसे पहले देखो न्यूक्लियोइड पे अटैच है। अब न्यूक्लियोइड दो पार्ट में डिवाइड हो गया, फिर मेरे पास ये मीजोसोम डिवाइड हो चुका है। देखिए एक मीजोसोम यहाँ है, एक मीजोसोम यहाँ, देख रहे हैं। पहले न्यूक्लियोइड डिवाइड होगा, एक और बन जाएगा यहाँ पर, फिर मीजोसोम डिवाइड होगा और ये दूसरे से दूर हो गए, एक यहाँ आ गया, एक यहाँ आ गया, और फाइनली मेरे पास दो डॉटर सेल बन गए। तो ये मेरे पास बाइनरी फिजन है किसमें, बैक्टीरिया में, जहां पर एक सेल दो सेल में डिवाइड हो जाता है। उसके लिए एक टर्म भी यूज करते हैं जिसे जनरेशन टाइम कहते हैं। जनरेशन टाइम वो समय है जिसमें एक बैक्टीरिया सेल दो बैक्टीरिया सेल में कन्वर्ट हो जाता है। मान लो मैं किसी बैक्टीरिया सेल का जनरेशन टाइम आपको 20 मिनट देता हूं। जनरेशन टाइम क्या होता है ये याद कर लो। जनरेशन टाइम जिसमें time in which, in which number get double, number क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। जैसे कि मान लो मैं कहता हूं 20 मिनट, तो मान लो आपके पास 100 बैक्टीरिया है, 20 मिनट में वो कितने हो जाएंगे, 200। अगले 20 मिनट में वो कितने हो जाएंगे, 400। इसे जनरेशन टाइम कहते हैं। ठीक है, क्लियर। ऐसा क्वेश्चन हम करवाते थे बच्चों को कि जिसमें कहते थे एक कप है जो 1/4 भरा हुआ है बैक्टीरिया से, और जनरेशन और कितने टाइम में भरा हुआ है, मतलब टोटल कंप्लीट हो चुके हैं, मान लो 200 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, ये 1/4 भरा हुआ है और जनरेशन टाइम 20 मिनट है, तो हाफ कितने में भरेगा, टाइम पूछा हुआ है, जनरेशन टाइम 20 मिनट है, तो 1/4 का डबल क्या होगा, हाफ। जनरेशन टाइम 20 मिनट, तो 200 में मैं 20 ऐड कर दूंगा। रिपीट कर रहा हूं, एक कप है जो बैक्टीरिया से 1/4 भरा हुआ है, उस कप में जो बैक्टीरिया 1/4 आने के लिए टोटल टाइम लग गया उसको 200 मिनट, 20 मिनट जनरेशन टाइम है, तो हाफ कितने टाइम में भरेगा, 1/4 का डबल कर देंगे 20 मिनट में, कितना हो गया, हम कहेंगे 200 प्लस 20 मिनट। अब मैं पूछूं फुल कितना भरेगा, हाफ का डबल फुल होता है अगले 20 मिनट में, तो इसका मतलब 240 मिनट में पूरा भर सकता है। क्लियर? जिसको समझना हो दो बार सुनना, इसको समझ आ जाएगा आपको। मैंने बोला है कि 1/4 भरा हुआ है 200 मिनट में। जनरेशन टाइम वो टाइम होता है जब बैक्टीरिया डबल होता है। ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत सारी बुक्स में मिल जाएंगे, ये करने का ये तरीका होता है। ठीक है, आगे चलेंगे, आगे बात करेंगे बेटा एसेक्सुअल में हमारे पास अनफेवरेबल कंडीशन में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं। ध्यान से देखें बेटा, सबसे पहले आपको ये समझ में आना चाहिए अनफेवरेबल का मतलब क्या है। अनफेवरेबल छोटे ऑर्गेनिज्म के लिए मेन मीनिंग होता है कंडीशंस बदलना, मतलब हो सकता है टेम्परेचर चेंज हो जाए, समझ लो इस बात को। छोटे ऑर्गेनिज्म के लिए अनफेवरेबल का मतलब हो सकता है टेम्परेचर बदलना, ठीक है, उसकी हो सकता है क्या चेंज हो जाए, पीएच चेंज हो जाए, आसपास रेडिएशन आ जाए। और एक चीज और अनफेवरेबल में हम कहते हैं खाना खत्म होना, फूड फिनिश होना, उसे भी हम अनफेवरेबल मानते हैं, ठीक है, अनफेवरेबल इसे कहते हैं। अब बैक्टीरिया में क्या होता है, हम लोग क्या देखते हैं, जरा ये देखो बच्चे, आपके पास हम बैक्टीरिया को जब ग्रो करते हैं किसी मीडियम में, उसे कहते हैं कल्चर करना। कल्चर करने का मतलब बैक्टीरिया को मीडियम में ग्रो करना। तो मान लो मेरे पास ये पेट्री प्लेट है, ये पेट्री प्लेट है जिसमें मैं बैक्टीरिया को ग्रो कर रहा हूं। ये बैक्टीरिया है हमारे पास, ये सब बैक्टीरिया की कॉलोनी है। एक कॉलोनी में हजारों लाखों बैक्टीरिया हो सकते हैं। हमने क्या किया, ये मीडियम है बेटा, इसमें बैक्टीरिया को कल्चर कर रहे हैं, कल्चर मतलब ग्रो करना। मैंने क्या किया, सडनली टेम्परेचर मान लो यहां पर कर दिया 80 डिग्री सेल्सियस, मैक्सिमम बैक्टीरिया मर गए। मान लो मैंने सडनली टेम्परेचर बढ़ा के 80 डिग्री कर दिया, अभी टेम्परेचर 20-30 था, सडनली इंक्रीज किया और उसको कर दिया 80 डिग्री सेल्सियस, सारे बैक्टीरिया मर गए, कुछ रह गए। कुछ ऐसे बैक्टीरिया थे जो खुद को बचा पाए, मान लो ये रह गए, ये रह गए। तो हुआ ये, जो बैक्टीरिया बच गए उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक स्पेशल स्ट्रक्चर फॉर्म किया। मैंने क्या कहा, मैंने कहा व्हेन वी इंक्रीज टेम्परेचर सारे बैक्टीरिया मर गए, कुछ बच गए, उन्होंने एक स्पेशल स्ट्रक्चर फॉर्म किया, स्पेशल स्ट्रक्चर फॉर्म किया जिसे एंडोस्पोर या स्पोर कहते हैं। तो एंडोस्पोर और स्पोर क्या होता है, एक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर बनता है अनफेवरेबल कंडीशन में। अनफेवरेबल कंडीशन मान लो 80 डिग्री 90 डिग्री कंडीशन है जहां पर बैक्टीरिया नहीं किल हुआ क्योंकि उसने एक स्ट्रक्चर बना लिया जिसे एंडोस्पोर कहते हैं। अब ये एंडोस्पोर क्या होता है, स्पोर क्या होता है, जरा देख लो बेटा। बैक्टीरिया मान लो ये एक बैक्टीरिया था, ये उसका क्या था, nucleoid, this is nucleoid basically, उसका ये न्यूक्लियोइड था। जैसी अनफेवरेबल कंडीशन आई, उस बैक्टीरिया ने कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बना लिया जिसमें उसने अपना न्यूक्लियोइड एक स्पेशल लेयर के बीच में ले आया। ध्यान से सुनना बेटा, स्पेशल लेयर्स के बीच में ले आया, ये रहा, सिर्फ यहां पर न्यूक्लियोइड है इतनी जगह पे, मतलब उसने बाहर कुछ प्रोटेक्टिव लेयर्स बना ली। पहले हम नाम भी पढ़ाते थे एक्सोस्पोरियम, स्पोर कोट, उसकी जरूरत नहीं है। आप सिर्फ ये समझें कि उसने बहुत कम जगह में अपना टोटल लिविंग स्ट्रक्चर ले आया, मतलब इतनी सी जगह में ले आया, बाकी सब सारी प्रोटेक्टिव लेयर बना ली ताकि टेम्परेचर, पीएच, रेडिएशंस का फर्क ना पड़े। इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं एंडोस्पोर। तो इसका मतलब ये, ये एक तरीके से ये बैक्टीरिया है आपका, ये हमारे पास क्या है, एंडोस्पोर। एंडो का मतलब अंदर की तरफ बना हुआ स्पोर, ये एंडोस्पोर है और ये सब इसकी क्या है, प्रोटेक्टिव लेयर है। जब फेवरेबल कंडीशन आएगी तो ये प्रोटेक्टिव लेयर्स टूट जाएंगी और ये चीज बाहर निकल के प्रॉपर बैक्टीरिया में ग्रो करेगा। अब सवाल ये है कि क्या सारे बैक्टीरिया एंडोस्पोर बना पाते हैं? तो हमें ये मिला बेटा कि कुछ स्पेसिफिक ग्रुप है, जैसे कि जीनस है जो एंडोस्पोर बनाते हैं, उसमें एक जीनस है बैसिलस और एक जीनस है क्लॉस्ट्रीडियम। ये वो जीनस हैं जो एंडोस्पोर बनाते हैं, ये एंडोस्पोर बनाते हैं, एक्चुअल में ये बनाते हैं एंडोस्पोर, और कोई नहीं बनाता, ये वाले ग्रुप हैं जो एंडोस्पोर बनाते हैं। एंडोस्पोर माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से प्लस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक सर्वाइव कर जाता है, वो इतनी डिफिकल्ट कंडीशन में सर्वाइव कर जाता है, और जब फेवरेबल कंडीशन आती है वापसी जर्मिनेट कर सकता है। यहां तक समझ आ गया? That is endospore. और एंडोस्पोर तुम्हारी एनसीईआरटी में यहां बना हुआ है, ये डायग्राम में उसने दिखाया है कि बेसिलस शेप में ये स्पोर बना हुआ है, ये देख रहे हो, ये चीज एनसीईआरटी ने पेज नंबर 18 पर दिखाई है। इसलिए लिखा नहीं है कि वो बेसिलस में बनता है, पर याद रखेंगे अगर आपको क्वेश्चन आता तो बेसिलस खोजो कहाँ एंडोस्पोर बनते हैं। ये अनफेवरेबल में है। अब ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, मैं एक तरीके से कह रहा हूं कि यार ये एक तरीके से सर्वाइवल है, है ना, अनफेवरेबल कंडीशन में सर्वाइवल। हम इसको अगर माने भी तो किसमें मानते हैं, किसमें कंसिडर करते हैं बेटा, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्लियर हो गई? अब डिस्कशन करते हैं हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ध्यान से देखते हैं बेटा। देखिए what is sexual reproduction in bacteria, ध्यान से देखें। देखिए एनसीईआरटी ने क्या बोला है, ध्यान से सुनो। एनसीईआरटी ने बोला है, देखो प्रॉपर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो बैक्टीरिया में होती नहीं, ना उसमें सेक्स ऑर्गन बनते हैं, ना गैमेट्स बनते हैं, ना मियोसिस होती है। बैक्टीरिया में क्या होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए, उसने बोला है कि some primitive method of primitive method of DNA transfer होता है। अब हम ये कह रहे हैं बेटा बैक्टीरिया में डीएनए ट्रांसफर हो जाए कुछ पुराने तरीके से, क्या मतलब है इस बात का, मतलब नहीं समझ में आया तो मतलब ये है, ये मान लो बैक्टीरिया है, ये उसका न्यूक्लियोइड है, अगर किसी भी तरीके से ये दूसरे बैक्टीरिया का न्यूक्लियोइड है मान लो, क्या ये कोई डीएनए एक तरीके से न्यूक्लियोइड का पार्ट भी हो सकता है, अदर बैक्टीरिया का डीएनए है, अगर किसी भी तरीके से ये डीएनए इस सेल में चला जाए और इसको कुछ नया फीचर मिल जाए जिसे हम वेरिएशन कहते हैं, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेन पर्पस क्या है, वेरिएशन। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि बैक्टीरिया की sexual reproduction is not true sexual reproduction. अगर क्वेश्चन आता है कि which of the following not show true sexual reproduction, वो यही है, नॉट ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्यों? क्योंकि इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसको कहते हैं, अगर किसी भी तरीके से समहाउ, कैसे भी समहाउ अगर डीएनए एंटर कर जाए डीएनए एंटर इनटू बैक्टीरिया, तो उसे हम क्या मान लेते हैं? उसे हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मान लेते हैं। अगर किसी भी तरीके से बैक्टीरिया के अंदर डीएनए एंटर कर जाए बाहर से, तो उसे हम क्या मान लेते हैं? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंसीडर कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये डीएनए किसी और बैक्टीरिया का इसमें चला जाए तो फिर क्या-क्या होता है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है बात कि क्या-क्या होता है। जैसे मैं अगर आपसे पूछूं कि क्या सेक्स ऑर्गन होते हैं बैक्टीरिया में, मैं कहूंगा नहीं। गैमेट्स बनते हैं, मैं कहूंगा नहीं। तो ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए ये चाहिए, तो मैं कहूंगा गैमेट्स बनते हैं, मियोसिस हुई क्या, मियोसिस या माइटोसिस कुछ भी हुई, मैंने कहा नहीं। मैं कहा जाइगोट बना क्या, जाइगोट तो मैं कहूंगा नहीं। तो फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे है? मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि this DNA entry, this DNA entry क्या दे रही है, वेरिएशन दे रही है। और याद करो क्लास टेंथ में तुम्हें कभी पढ़ाया गया था कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वेरिएशन बनाने के लिए आई थी। इसका मतलब वो असेंस बना रहा, वो, वो सच बना रहा कि ठीक है अगर वेरिएशन आ रही है कोई डीएनए एंटर करने से, then we can consider it as a sexual reproduction. तो बैक्टीरिया में एनसीईआरटी लिखती है some primitive method of DNA transfer occur, उसको हम क्या मानते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और वेरिएशन आती है क्योंकि डीएनए ट्रांसफर हुआ है। तो ये चीज आपके दिमाग में बैठनी चाहिए। क्लियर, बिल्कुल क्लियर कट कॉन्सेप्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, इसलिए हम कहते हैं नॉट ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब होता क्या है कि हमारे सिलेबस में बेटा, अ, ट्वेल्थ में कहीं कहीं पार्ट्स और बिट्स में ये दे रखा है कि ये डीएनए ट्रांसफर कैसे होता है, उसको देख लेते हैं। ध्यान से सुनो बेटा, ये डीएनए ट्रांसफर कैसे होता है इसको हम देख लेते हैं। एनसीईआरटी ने तीन तरीके बताए हैं इसके डीएनए ट्रांसफर के। एक बताया है ट्रांसफॉर्मेशन। इसके लिए ग्रिफिथ साइंटिस्ट थे जिन्होंने माइस पर एक एक्सपेरिमेंट किया था। We are not interested in that experiment, हमें सिर्फ ये समझना है ट्रांसफॉर्मेशन में कि हमारे पास क्या होगा अगर ये बैक्टीरिया है। ध्यान से देखो बेटा, ये बैक्टीरिया है, ये न्यूक्लियोइड है, ये क्या है हमारे पास, न्यूक्लियोइड है। इस न्यूक्लियोइड के अलावा अगर डीएनए मीडियम से आए, जैसे मान लो ये किसी मीडियम में रखा हुआ है, ये मान लो किसी बीकर में रखा हुआ है, अगर डीएनए मीडियम से एंटर करे और इसको चेंज कर दे, चेंज करने का मतलब इसका फिनोटाइप बदल दे। जीनोटाइप क्या होता है भाई, इसमें नया डीएनए गया, तो व्हाट इज ट्रांसफॉर्मेशन? ट्रांसफॉर्मेशन है, ध्यान से सुनेंगे, ये एक नॉर्मल बैक्टीरिया, बाहर से ये बैक्टीरिया एंटर किया, इसने इसके मतलब जीन्स में कुछ बदलाव लाए क्योंकि इसमें नई जीन आई है, और साथ के साथ इसके बाहरी अपीयरेंस, एक्सटर्नल अपीयरेंस, फिनोटाइप में बदलाव आया, तो इसे ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। तो ट्रांसफॉर्मेशन में मेन पॉइंट क्या याद रखना है कि डीएनए जो एंटर करेगा वो कहां से एंटर करेगा, एंटर फ्रॉम मीडियम। कहां से एंटर करेगा, मीडियम से एंटर करेगा। और मीडियम से एंटर करके क्या करेगा, कैन चेंज वेरिएशन ला रहा है ना, कैन चेंज फिनोटाइप, जीनोटाइप, पहले जीनोटाइप बदलेंगे, है ना, can change genotype and then phenotype. बाहरी बदलाव आएगा, पहले अंदर बदलाव आएगा, ठीक है, दैट इज ट्रांसफॉर्मेशन, है ना। इसमें एक एक्सपेरिमेंट है ग्रिफिथ का, आर स्ट्रेन एस स्ट्रेन का, वो यहां इंपॉर्टेंट नहीं है, क्लास ट्वेल्थ में इंपॉर्टेंट है। अभी आपने ये समझना है सिर्फ, अगर मीडियम से डीएनए एंटर करता है तो उसे ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं, क्लियर, मीडियम से एंटर करता है। नो व्हाट इज कॉन्जुगेशन, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कॉन्जुगेशन देखो इन तीनों में कॉमन क्या होगा, इन तीनों में बेटा यहां ट्रांसडक्शन चाहिए मुझे, आई नीड ट्रांसडक्शन हियर, मुझे यहां पे ट्रांसडक्शन चाहिए। थर्ड मैं लिख देता हूं, थर्ड इज ट्रांसडक्शन। यहां पे देखो, यहां पे चाहिए ट्रांसडक्शन, ये चाहिए, ये थर्ड टाइप है। जरा कॉन्जुगेशन समझ लेते हैं। कॉन्जुगेशन क्या होता है बेटा, हमारे पास ऐसे दो बैक्टीरिया होते हैं, इन बैक्टीरिया में एक में एक स्पेशल टाइप का प्लाज्मिड होता है जिसे हम कहते हैं F plasmid. This is F plasmid. ये एफ प्लाज्मिड वही प्लाज्मिड है जिसकी वजह से स्पेशल टाइप की पिलाई बनती है। मैंने कहा था पिलाई बेटा बड़ा साइज का स्ट्रक्चर होता है एज कंपेयर टू फिम्ब्रिया। अभी कह रहा हूं अगर आपको वो उसमें डाउट था तो ध्यान सुने, पिलाई बनती है, ठीक है। उन पिलाई को हम नाम देते हैं सेक्स पिलाई, है ना। इसकी मदद से किसी दूसरे बैक्टीरिया के साथ ये कांटेक्ट बना लेता है ऐसे ऐसे, और इस पिलाई की मदद से एक ट्यूब बना लेता है ऐसे, ये इस पिलाई इधर भी होगी, उस ट्यूब से इस प्लाज्मिड को इधर भेज देता है। तो एक तरीके से कॉन्जुगेशन में एक बैक्टीरिया का डीएनए प्लाज्मिड की फॉर्म में दूसरे में चला गया। समझ लो, इस चीज को समझो। हमने क्या बताया बेटा, हमने ये बताया, हमने ये बताया, ध्यान से देखो, हमने ये बताया कि ये एक बैक्टीरिया है जिसको हम कहते हैं, ये बैक्टीरिया जो है जिसको हम एफ प्लस या मेल बोलते हैं, जिसमें एक खास तरह का प्लाज्मिड है एफ प्लाज्मिड। ये एफ प्लाज्मिड इस पिलाई से एक स्ट्रक्चर बना जिसे हम नाम दे सकते थे, जिसे हम नाम दे सकते थे कॉन्जुगेशन ट्यूब। कॉन्जुगेशन करने के लिए ट्यूब बन गई। अब कॉन्जुगेशन क्या होता है, एक बैक्टीरिया अपना प्लाज्मिड की कॉपी बनाकर उसको भेज दे, ये प्लाज्मिड इसको भेज दे, तो इस बैक्टीरिया में डीएनए ट्रांसफर कर दिया। तो इसका मतलब ये हुआ प्लाज्मिड होते हैं स्पेशल टाइप के, उन्हें एफ प्लाज्मिड या फर्टिलिटी प्लाज्मिड कहते हैं। एक बैक्टीरिया उस प्लाज्मिड को दूसरे बैक्टीरिया में भेज रहा है। देखो ऊपर वाले में क्या हो रहा है, मीडियम से जा रहा है डीएनए, यहां क्या कर रहा है, बैक्टीरिया बैक्टीरिया जा रहा है, एक बैक्टीरिया से दूसरे में जा रहा है, इसे कॉन्जुगेशन कहते हैं। क्लियर? इसे कॉन्जु डिटेल चाहे आप कितनी पढ़ लो इस टॉपिक की, कॉन्जुगेशन की खूब डिटेल पढ़ो, पर मेन पॉइंट समझो, बैक्टीरिया टू बैक्टीरिया ट्रांसफर क्या हो रहा है, प्लाज्मिड।
कौन सा डीएनए? प्लाज्मिड। कौन सा प्लाज्मिड? एफ प्लाज्मिड। क्यों गया? क्योंकि उन बैक्टीरिया के बीच में एक तरीके से जेनेटिक एक्सचेंज हो रहा है, मेल फीमेल की तरह काम कर रहा है। क्लियर? उस प्लाज्मिड का ना एफ, एफ का मतलब फर्टिलिटी है, ठीक है, क्लियर। देखो ये, ये है हमारे पास ये चीज कॉन्जुगेशन समझने के लिए आप देख सकते हो। दिस इज हमारे पास एफ प्लाज्मिड, ये रहा, ठीक है, क्लियर। ट्यूब बनी, ये प्लाज्मिड यहां मूव कर गया। तो इस वाले में जिसमें प्लाज्मिड होता है उसे एफ प्लस कहते हैं, इसे एफ माइनस कहते हैं। तो कॉन्जुगेशन का रियल मीनिंग ये है कि transfer of, transfer of genetic material. Now what is genetic material here? Genetic material is plasmid. जो हमारे पास क्या है, plasmid, from one bacteria to another, एक बैक्टीरिया से दूसरे में जा रहा है। ये चीज समझ आ रही है, एक बैक्टीरिया से दूसरे में जा रहा है। तो प्लाज्मिड हमने इस बैक्टीरिया से इसमें भेज दिया। अब देखो ये एफ प्लस है, एफ माइनस, जिसमें प्लाज्मिड नहीं होता एफ माइनस। फिर वो प्लाज्मिड, ये ट्यूब बनाएंगे हम ऐसे, ये ट्यूब बन गई देखो, फिर ये प्लाज्मिड चला गया यहाँ पे। अब दोनों में प्लाज्मिड आ गया, इसने क्या किया, प्लाज्मिड भेजने से पहले कॉपी बना ली यहाँ पर, और ये मेरे पास सेक्स पिलाई है, ये रही, ये मेरे पास क्या है, सेक्स पिलाई, ठीक है, क्लियर। और दोनों एफ प्लस हो गए क्योंकि इसने अपने पास कॉपी रखी, दोनों एफ प्लस हो गए। तो ये एक तरीका है जिसे कॉन्जुगेशन कहते हैं। सिंपल याद रखना, कॉन्जुगेशन ट्यूब, ट्यूब की मदद से एक बैक्टीरिया में दूसरा चला गया। एक थर्ड टाइप होती है जिसे आप ट्रांसडक्शन कहते हो। मैं ट्रांसडक्शन समझा रहा हूं कि है क्या एग्जैक्टली, आप ये चीज समझो। आप बेटा एक साइकिल पढ़ोगे जिसमें देखो ट्रांसडक्शन क्या होता है, आप सिर्फ याद करो, इसको वायरस में डील करेंगे। इट इज वायरस मेडिएटेड, मतलब वायरस की मदद से DNA transfer, DNA transfer from one bacteria to another, एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में, दूसरे बैक्टीरिया में क्या हो रहा है, डीएनए ट्रांसफर हो रहा है। किसकी मदद से? वायरस की मदद से। इसको हम कहां डील करेंगे? वायरस वाले टॉपिक में। मतलब देखो तीन तरीके हैं डीएनए ट्रांसफर के। एनसीईआरटी ने कहा primitive method of DNA transfer. एक है ट्रांसफॉर्मेशन, कैसे कर रहे हैं, मीडियम से। दूसरा है कॉन्जुगेशन, बैक्टीरिया टू बैक्टीरिया। तीसरा है हमारे पास वायरस की मदद से हो रहा है। इसको क्या देखेंगे, इसमें एक साइकिल पढ़ेंगे हम, बात करेंगे लाइटिक साइकिल की, तो वहां पर हम डील कर लेंगे इसको ट्रांसडक्शन को। अब हमारे पास क्या है बेटा, हम क्या टॉपिक डील करेंगे अब, अब एक Monera की क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, क्योंकि हमने रिप्रोडक्शन समझ लिया है। अब हम पढ़ने वाले हैं Monera की क्लासिफिकेशन, ठीक है, क्लियर। Monera को कैसे क्लासीफाई करते हैं, तो हमने बेटा अब देखो रिप्रोडक्शन हमने डील कर लिया, हमने न्यूट्रिशन पढ़ लिया, अब Monera की हम लोग क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। देखो Monera को हम दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं। पहले पहले हम लिखते हैं आर्की बैक्टीरिया। अब ये आर्की बैक्टीरिया क्या है, प्रिमिटिव बैक्टीरिया कहते हैं, इन्हें हम देखेंगे अभी। और दूसरा ग्रुप हमारे पास क्या है, यू बैक्टीरिया है। अब यू बैक्टीरिया को हम ट्रू बैक्टीरिया कहते हैं। क्या नाम देते हैं इसे? ट्रू बैक्टीरिया। इसको हम क्या नाम देते हैं बेटा? ट्रू बैक्टीरिया नाम देते हैं। तो हमारे पास दो हो गए, एक हो गया आर्की बैक्टीरिया और एक हो गया ट्रू बैक्टीरिया। इसमें हमें कौन से ग्रुप्स के बारे में जानना है? हमें जानना है साइनोबैक्टीरिया के बारे में, हमें जानना है माइकोप्लाज्मा के बारे में, माइकोप्लाज्मा, ठीक है। एक ग्रुप और है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का, जिनका नाम एक्टिनोमाइसिटीज है। इन तीन के बारे में भी जानेंगे तो सफिशिएंट है हमारे पास। और आर्की बैक्टीरिया की हमें कुछ डिटेल देखनी है, ठीक है, यहां तक समझ आ गया। तो ये क्लासिफिकेशन है किसकी हमारे पास, Monera की, जिसकी डिटेल हमें पता होनी चाहिए, जिसमें हम क्या-क्या पढ़ सकते हैं आप देख सकते हो। जैसे सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे बेटा, आर्की बैक्टीरिया के बारे में जान लेते हैं। देखो आर्की बैक्टीरिया क्या होता है, ध्यान से सुनना बेटा। देखो एक थ्योरी है जिस बात को आपने समझना है। देखो हुआ ये था, हुआ ये था, अर्थ पे पहले डिफिकल्ट कंडीशंस थी। उस समय जो बैक्टीरिया आए उनके पास कुछ स्पेशल एडेप्टेशंस थी टू सर्वाइव, ठीक है। अब क्या है, वो उन जगह मिलते हैं जहां वो डिफिकल्ट कंडीशंस हैं। जैसे मान लो यहां पर अगर मैं कहता हूं यहाँ टेम्परेचर कितना, मैं कहूंगा तीस चालीस रहता है, मिनिमम जाएगा तो चार पांच, ठीक है। तो यहाँ आर्की बैक्टीरिया नहीं मिलेंगे क्योंकि इनके, उनके लिए ये जगह अनफेवरेबल है। आर्की बैक्टीरिया वो उस जगह मिलते हैं जो हमारे लिए अनफेवरेबल है। जैसे आर्की बैक्टीरिया मुझे कहाँ मिलते हैं बेटा, कहाँ मिलते हैं, इनके जो हैबिटाट हैं वो बेसिकली क्या है, बहुत हमारे पास हाई टेम्परेचर बोल सकते हो, या आप बोलोगे एनएरोबिक कंडीशन, जहां ऑक्सीजन है ही नहीं, एनएरोबिक कंडीशन जहां क्या नहीं है बेटा, ऑक्सीजन नहीं है, नो ऑक्सीजन है ना, वहां मिल रहे हैं, जैसे मीथेन बना रहे हैं। उसके अलावा हाई टेम्परेचर पे मिल रहे हैं, कहां मिल रहे हैं, हाई टेम्परेचर पे मिल रहे हैं, काफी टेम्परेचर हाई है, काफी ज्यादा टेम्परेचर हाई है, वहां मिल रहे हैं। और कहां मिल रहे हैं ये, ये वहां मिल रहे हैं जहां पर बेटा एसिड है, है ना, एसिडिक कंडीशन है, पीएच बहुत लो है, पीएच दो के आसपास है, सॉल्ट बहुत हाई है। तो ये उन सब कंडीशंस में मिलते हैं जिन्हें हम अनफेवरेबल कंडीशन कह रहे हैं। ये उनके लिए फेवरेबल है, हमारे लिए अनफेवरेबल है, ठीक है। और ये पहले इवॉल्व हुए थे, लेकिन सिर्फ वहां रह गए जहां पर कंडीशन अभी भी अनफेवरेबल है। क्लियर हो गई, डन, बिल्कुल क्लियर, समझ आ गई बात। अब आर्की बैक्टीरिया की बेटा आप तीन टाइप पढ़ते हो, पर मैं डिफरेंस बता देता हूं। एनसीईआरटी इस बात को लिखती है कि आर्की बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया की सेल वॉल में डिफरेंस होता है। कहां डिफरेंस होता है? सेल वॉल में डिफरेंस है। डिफरेंस सेल वॉल में क्या है मैं बता देता हूं आपको।
कि यू बैक्टीरिया में, ट्रू बैक्टीरिया में सेल वॉल किसकी है? सेल वॉल है हमारे पास किसकी? सोचो, हमने पढ़ा था पेप्टाइडोग्लाइकेन की। किसकी है बेटा? पेप्टाइडोग्लाइकेन की। और हमारे पास आर्की बैक्टीरिया में हम एक अलग कंपाउंड लिख देते हैं, उसमें है म्यूरिन, स्यूडोम्यूरिन। क्या नाम लिखते हैं? स्यूडोम्यूरिन। कंपाउंड जरूरी नहीं है, ठीक है, कंपाउंड हमारे पास जरूरी नहीं है बेटा, सिर्फ ये याद रखना है कि दोनों की सेल वॉल में फर्क होता है। अब थोड़ा सा आगे जाते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में भी डिफरेंसेस हैं, लेकिन हमें मेनली सेल वॉल को लेके चलना है। अब हमारे पास बच्चे तीन टाइप के आर्की बैक्टीरिया होते हैं, ध्यान से देखो। हम सबसे पहले हम यहां लिख रहे हैं बेटा तीन टाइप के आर्की बैक्टीरिया, तीन टाइप के आर्की बैक्टीरिया हमारे पास होते हैं। सबसे पहला इज हमारे पास मिथेनोजन। ये मिथेनोजन क्या होते हैं? जन का मतलब बनाने वाले, मिथेन बनाएंगे ये, क्लियर। ये क्या बनाते हैं? मिथेन बनाते हैं। मिथेन का मतलब ये कि कार्बन के किसी कंपाउंड से मिथेन बनाएंगे। किससे बनाते हैं बेटा ये? ये CO2 को मिथेन में कन्वर्ट कर सकते हैं, और इवन ये फॉर्मिक एसिड को मिथेन बना सकते हैं। और ये बैक्टीरिया वहां होते हैं जहां ऑक्सीजन एब्सेंट है, इनको वही कंडीशन चाहिए, जिसलिए इनको क्या बोलते हैं? एनएरोब्स बोलते हैं। और क्योंकि ये बिना ऑक्सीजन के ही जिंदा रहते हैं, इसलिए कहते हैं ऑब्लिगेट एनारोब, मतलब ऑक्सीजन में ये मर जाएंगे। ठीक हो गई बात। तो ये मुझे कहां मिलेंगे? देखो इनकी लोकेशन क्या है। वो सारी जगह जहां पर प्लांट जो है पानी में सबमर्ज है, जैसे कि मार्शी एरिया, ये वहां मिल जाएंगे जहां प्लांट जो है पानी के नीचे सबमर्ज है। और कहां मिल जाएंगे ये? पहला लिख दिया मैंने मार्शी एरिया। दूसरा मैं कहां लिखूंगा बेटा? दूसरा मैं लिखूंगा इसको, देखो O2 absent obligate anaerobe है, CO2 से मीथेन बना रहे हैं, फॉर्मिक एसिड, लोकेशन है मेरे पास मार्शी एरिया। और मैं कहां लिख सकता हूं इन्हें? रूमिनेंट, वो एनिमल्स जो जुगाली करते हैं, रूमिनेंट्स के स्टमक में मिल जाएंगे, है ना। ये वो जगह है जहां पर मीथेन बनती है। क्लियर? एनसीईआरटी में ट्वेल्थ वाले में माइक्रोब्स वाले चैप्टर में जाओगे तो इसका एग्जाम्पल दे रखा है मिथेनोबैक्टीरियम। मिथेनोबैक्टीरियम इस ग्रुप का एग्जाम्पल है। और ये बैक्टीरिया में क्या खास बात है, बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव करते हैं, इसलिए इन्हें ऑब्लिगेट एनारोब कहते हैं। अब सेकंड एग्जाम्पल हमारे पास है बेटा आर्की बैक्टीरिया में, वो है हमारे पास हेलोफाइल्स। अब हेलो का मतलब होता है सॉल्ट, फाइल्स का मतलब सॉल्ट लविंग। तो ये वो बैक्टीरिया हैं जो हाई सॉल्ट में भी सर्वाइव करते हैं। हाई सॉल्ट कंडीशन कहाँ मिलती है बेटा?
High salt condition like Dead Sea वगैरह, ये वहां पे सर्वाइव कर जाते हैं। हेलोफाइल्स के साथ खास चीज क्या होती है, इनके अंदर कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल एब्सेंट होता है, वो फ्रेश वाटर वगैरह में होता है। क्लियर क्लियर। दूसरा, इनमें क्या होता है, एक पिगमेंट होता है जो इन्हें हाई लाइट इंटेंसिटी से बचाता है। वो सब हमें नहीं करना क्योंकि ये सर्वाइव कर सकते हैं, सर्वाइव इन सॉल्ट लगभग दो से पांच मोलर तक के सॉल्ट में भी सर्वाइव कर जाते हैं। तो जो हाई सॉल्ट में सर्वाइव कर जाएंगे उन्हें हेलोफाइल्स कहेंगे। सॉल्ट के साथ क्या नुकसान होता है, सॉल्ट एक्चुअल में एक्स ऑस्मोसिस करा देता है, डेथ हो जाती है, ये रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है। थर्ड हमारे पास जो आर्की बैक्टीरिया है दैट इज थर्मो एसिडोफाइल। अब ये थर्मो एसिडोफाइल क्या है, ध्यान से सुनो। थर्मो का मतलब टेम्परेचर, एसिड का मतलब लो पीएच और बेसिकली सल्फर होता है वहां पे। लो पीएच दो के आसपास, टेम्परेचर 80 डिग्री सेल्सियस के आसपास, ठीक है। इनमें हमारे पास बेटा थर्मोस्टेबल एंजाइम होते हैं, ऐसे एंजाइम जो हाई टेम्परेचर पे खराब ना हो, ऐसे एंजाइम होते हैं। इसका एक एग्जांपल ट्वेल्थ में थर्मस एक्वेटिकस दे रखा है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको समझ आनी चाहिए, इनकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में एक अडप्टेशन होती है जिसे ब्रांच चेन लिपिड कहते हैं। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में है जो इसको सर्वाइव करने में हेल्प करती है। तो ये मेरे पास तीन टाइप के आर्की बैक्टीरिया है, क्लियर। तीन टाइप के आर्की बैक्टीरिया हैं जो प्रेजेंट होते हैं। हम यू बैक्टीरिया नेक्स्ट लेक्चर में डील करेंगे और उसके साथ प्रोटिस्टा पढ़ेंगे। मेक श्योर आप सब कुछ प्रॉपरली याद कर लें, क्योंकि इसके बाद से अब ये प्योर एनसीईआरटी की तरफ मूव करेगा। तब तक पढ़ते रहें और प्रॉपरली एनसीईआरटी रीड करें।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.